आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी रेस्पी उसके लिए एक बॉल लिए हैं तीन आलू उबाल के बिल्कुल मैस कर लिए हैं बिल्कुल इसमें गुठली ना है अब इसमें डाल देंगे आधा छोटी चमच चिली फ्लेक्स डालेंगे आधा छोटी चमच नमक डालेंगे दो चमच अरा रोट के आटा डालेंगे इसके जगे आप मैदा के भी इस्तमाल कर सकते हैं अरा रोट के आटा ना है तो अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके मिला लिए हैं अब एक बॉल में तेल लेंगे, इसको साइड कर देते हैं, फ्लेम को चालू कर दिये हैं, मिडियम फ्लेम पे पैन रख दिये हैं गरम होने के लिए, अब इसमें दो छोटी चमज तेल डाल देंगे, तेल को गरम होने देते हैं, अब इसमें अधा छोटी चमज जीरा डाल दे जीरा को हल्का ब्राउन होने देते हैं, जीरा हल्का ब्राउन हो गया है, अब इसमें तीन कली लॉंसुन के बिल्कुल बारी काट लिये हैं, इसको डाल देंगे, एक हरी मिर्च बारी काट लिये हैं, अब इसमें डाल देंगे, अब इसको हल्का ब्राउन होने तक भून देते पेहालका सा ब्राउन हो गया है अब इसमें बिल्कुल बारी कटी हुई एक प्याई डाल देंगे आइस को आधे मिनट पक भून लेंगे ज्यादा नहीं भूनेंगे अब फ्लेम को मेडियम रखेंगे याज को एक मिनट हो गया है भूनते हुए अब इसमें आधा छोटी कप बारी ग्रेटर से कर लिये हैं अब इसमें डाल देंगे अब इसमें एक चोधाई चमच नमक डालेंगे आधा छोटी चमच हल्दी पावडर डालेंगे आधा छोटी चमच घीरा पावडर डालेंगे आधा छोटी चमच लाल मिर्च पावडर डालेंगे कस्मीरी लाल तक भूनेंगे, इसको जादा नहीं भूनेंगे, यह बहुत ही टेस्टी रेस्पी बनेगी, अगर यह रेस्पी आपको पसंद आएगी तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, और सस्क्राइब करना ना बूलें, अब इसको एक से दो मिनट तक भून लेंगे, जो इसमें के प आज जो एक स्टॉपिंग तयार किये हैं, उसको लेंगे, हाथ पे तेल लगा लेंगे, इस तरीका से, इसमें से छोटा-छोटा बॉल के बराबर तोडेंगे, तेल लगा के इसको विल्पिल चिकना करके लोई तयार करेंगे, इस तरीका से आइसको गहरा करते हुए, आशिके, इसको दब आते हुए बंद करेंगे, तेल लगा के इसको डिल्पिल, अच्छा सा चिकना सा तोई तयार कर देंगे, इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, इस तरीका से, आइक प्लेट में रखते जाएंगे, इसी तरह सभी को बनाके, ते़ अनली अगा बॉने कर कर लेंगे सभी सिनेक्स को बना के तयार कर लिए हैं अब चलते हैं नेसे स्टिप पे फ्लेम को चालू कर दिये हैं मीडियम फ्लेम पे पाइन रख दिये हैं अब उस पे एक चमच तेल गिराएंगे आइस को चारो तरफ गिरिश कर देंगे इसमें ज्यादा तेल नहीं डालें फ्लेमको दिल्कुल मेडियम रखेंगे अब सिंसे तयार चुल तो दो मीनट तक पका लेंगे अब सिमा तेल में डालेंगे, बिल्कुल कम तेल में बनने वाला रेस्पी है अब बहुत ही टेश्टी भी लगेगा प्लीज जरूर बनाईए और कमेंट करके बताईए कि ये रिश्टी आपको कैसा लगा नीचे के साइट से दो मिनट हो गया है अब इसको प्लट लेते हैं देखिए कितना अच्छा दिख रहा है इसी तरह सभी को प्लट लेंगे सभी को प्लट लिये हैं अब एक चमच की नारे के साइड से फिर से तेल गिरा देंगे नीचे के साइड से फ्राई हो जाए और नीचे के साइड से भी मिडियम फ्लेम पे दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे नीचे के साइड से भी दो मिनट हो गया है क्रेश्पी भी दिखने लग गया है आप फ्लेम को आप कर देते हैं आइस को एक प्लेट में लिकाल लेते हैं देखिए प्लट के भी दिखा रही हूं कितना अच्छा क्रेश्पी बना हुआ है टिकी हो गेरा तब बच्चों के बहुत पसंद है आप चाहें तो इसको लंच में भी दे सकते हैं बच्चों के बना के अगर एक रेश्पी आपको पसंद आएगी तो प्लीज लाइक करें, सेर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें थैंकि यूज